नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक बार फिर से आपके जो भी इस साल के जनवरी से लेकर अगस्त तक के जो भी इम्पोर्टेंट आपके CRURRENT AFFAIRS हैं उनके बारे में हम बात करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आपका पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है आपका कि हाल ही में विश्व प्रवासी पक्षी दिवस 2023 कब मनाया गया? तो विश्व प्रवासी पक्षी दिवस 2023 जो मनाया गया वो तेरह मई दो हज़ार तेरह मई को मनाया गया है। विश्व प्रवासी पक्षी दिवस एक वैश्विक आयोजन है, यानी इसका आयोजन एक वैश्विक स्तर पे किया जाता है और वर्ष में दो बारी इसको आयोजित किया जाता है, दो बारी, ठीक है। तो एक तो किया जाता है इसका मई में, तेरह मई को इसका एक आयोजन हो गया है और दूसरा आयोजन आपका चौदह अक्टूबर 2023 को हुआ है। इस वर्ष की अगर थीम की हम बात करें कि प्रवासी पक्षियों क्या थीम थी प्रवासी पक्षी दिवस की, तो वो थी प्रवासी पक्षियों के लिए पानी और इसके महत्व। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन है, हाल ही में smart school block, smart school block कार्यक्रम कहाँ पे प्रारंभ किया गया? तो स्मार्ट स्कूल ब्लॉक जो आपके स्टार्ट किए गए ये आपके किए गए हैं उत्तराखंड में, और उत्तराखंड में भी चंपावत से ये स्टार्ट हुआ है, चंपावत में ये स्टार्ट हुआ है। और इसका जो स्टार्ट इसको किया गया था वो ग्यारह, ग्यारह मई 2023 को इसको स्टार्ट किया गया था। इसके बाद अगला आपका क्वेश्चन है, ताशकंद में आयोजित पुरुषों की विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप में भारत पदक तालिका में कौन से स्थान पर रहा है? तो ताशकंद में विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप का आयोजन किया गया था जिसमें भारत जो है चौथे स्थान पे रहा है। इस प्रतियोगिता में उज्बेकिस्तान यानी मेजबान उज्बेकिस्तान, उज्बेकिस्तान आपका पहले नंबर पे रहा है, उज्बेकिस्तान रहा है पहले नंबर पे। इसने कुल नौ पदक जीते हैं। वहीं क्यूबा और रूस, क्यूबा और रूस छः छः पदक के साथ दूसरे नंबर पे रहे हैं, संयुक्त रूप से दूसरे नंबर पे रहे हैं। और अगर हम भारत की तरफ से बात करें कि भारत की तरफ से कौन-कौन से मुक्केबाज थे जिन्होंने पदक जीता है, तो वो थे आपके एक पहले थे दीपक कुमार, दीपक कुमार भोरिया, दूसरे हैं मोहम्मद हुस्नुद्दीन और तीसरे हैं निशांत देव। इसके बाद अगला आपका क्वेश्चन है, हाल ही में वर्ष 2025 में पहला वाणिज्यिक अंतरिक्ष स्टेशन हेवन वन लॉन्च करने की घोषणा किसने की है? तो पहला वाणिज्यिक अंतरिक्ष स्टेशन हेवन वन को लॉन्च करने की घोषणा की गई है। 2025 में इसका लॉन्च किया जाएगा और ये लॉन्च करेगा नासा। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन है कि 15 से 17 मई 2023 तक सातवां सड़क सुरक्षा सप्ताह 2023 का आयोजन किसके द्वारा किया गया है? तो सातवां सड़क सुरक्षा सप्ताह 2023 का जो आयोजन है वो आपका यूएन के द्वारा किया गया है। अगला आपका क्वेश्चन है कि हाल ही में भारत ने किस देश के साथ मिलकर 50 स्टार्टअप एक्सचेंज प्रारंभ किया है? तो भारत ने ऐसा कौन सा देश है जिसके साथ मिलकर 50 स्टार्टअप एक्सचेंज स्टार्ट किए हैं? तो ये है आपका बांग्लादेश। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में संघ लोक सेवा आयोग का नया अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए हैं? यानी संघ लोक सेवा आयोग के नए अध्यक्ष आपके कौन बने हैं? ये बने हैं आपके संघ, ये बने हैं आपके मनोज सोनी। मनोज सोनी जो हैं लोक सेवा, संघ लोक सेवा आयोग के इकतीसवें अध्यक्ष हैं। ये एक शिक्षाविद हैं, ठीक है, और इन्होंने, इनसे पहले जो अध्यक्ष थे वो थे आपके प्रदीप कुमार जोशी, तीसवें अध्यक्ष थे। इसके बाद अगला आपका क्वेश्चन है, हाल ही में अजरबैजान के बाकू में आयोजित I double S F world cup 2023 में भारत कौन से स्थान पे रहा है? तो I S S F विश्व कप 2023 में भारत जो है दूसरे स्थान पे रहा है। अगला आपका क्वेश्चन है कि हाल ही में सतत विकास लक्ष्यों की प्रगति मापने की घोषणा करने वाला भारत का पहला शहर कौन सा है? तो सतत विकास लक्ष्यों की प्रगति मापने वाला जो भारत का पहला शहर है वो है भोपाल शहर। अगला आपका क्वेश्चन है कि हाल ही में किस खेल से सॉफ्ट सॉफ्ट सिग्नल देने की प्रथा को समाप्त किया गया है? तो यानी ऐसा कौन सा खेल था जिसमें सॉफ्ट सिग्नल दिया जाता था और ये दिया जाता था आपका क्रिकेट में ये दिया जाता था। अगला आपका क्वेश्चन है कि हाल ही में चर्चा में रही पुस्तक द गोल्डन ईयर्स के लेखक कौन हैं? तो द गोल्डन ईयर्स के जो लेखक हैं वो आपके रस्किन बॉन्ड हैं और ये उत्तराखंड से संबंधित हैं।
अगला आपका क्वेश्चन है कि हाल ही में केंद्र सरकार ने खोए हुए मोबाइल को बंद करने एवं उसका पता लगाने के लिए कौन सा पोर्टल प्रारंभ किया है? तो जैसे आपका कोई मोबाइल खो गया है या बंद हो गया है तो उसका पता लगाने के लिए भारत सरकार ने एक पोर्टल लॉन्च किया है, वो है आपका संचार साथी पोर्टल। इसके बाद अगला आपका क्वेश्चन है कि हाल ही में कर्नाटक के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो कर्नाटक के जो नए सीएम बने हैं वो आपके बने हैं सिद्धारमैया, आपके कर्नाटक के नए सीएम बने हैं। अगला आपका क्वेश्चन है कि हाल ही में चक्रवात प्रभावित म्यांमार की सहायता के लिए भारत ने कौन सा ऑपरेशन प्रारंभ किया है? तो चक्रवात से प्रभावित म्यांमार की सहायता के लिए भारत सरकार ने ऑपरेशन करुणा प्रारंभ किया है। मई 2023 में भारत सरकार ने चक्रवात मोचा से प्रभावित म्यांमार के लोगों की सहायता के लिए ऑपरेशन करुणा का को शुरू किया है। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन है, एनआईए ने देश भर में आतंकवादियों, गैंगस्टरों, ड्रग तस्करों के नेटवर्क को लक्षित करने के लिए कौन सा ऑपरेशन चलाया है? तो एनआईए ने ये ऑपरेशन चलाया है आपका ऑपरेशन ध्वस्त। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में सागर माला परियोजना के तहत नदी तट धार्मिक पर्यटन सर्किट कहाँ पे विकसित किया गया, यानी किया जाएगा? तो जो नदी तट धार्म धार्मिक पर्यटन सर्किट है ये आपका असम में विकसित किया जाएगा। जो नदी तट धार्मिक पर्यटन सर्किट है ये असम में ब्रह्मपुत्र नदी पर विकसित किया जा रहा है। इसके बाद अगला आपका क्वेश्चन है, हाल ही में बेरोजगार युवाओं के लिए मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना किसने प्रारंभ की है? तो बेरोजगारों के लिए मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना का जो प्रारंभ किया है ये मध्य प्रदेश सरकार ने किया है। अगला आपका क्वेश्चन है कि उन उनचासवें जी सेवन शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ पे हुआ है? तो उन पचासवें जो जी सेवन का जो शिखर सम्मेलन था इसका जो आयोजन हुआ है ये जापान में किया गया है। जापान के हिरोशिमा शहर में जी सेवन का उनचासवां शिखर सम्मेलन लिया गया है, जिसमें प्रधानमंत्री आपके नरेंद्र मोदी भी वहाँ पे शामिल हुए थे। भारत अब तक नौ बार जी सेवन का आउटरीच सम्मेलनों में भागीदारी कर चुका है। क्या जापान ने शक्तिशाली समूह के वर्तमान अध्यक्ष के रूप में जी सेवन शिखर सम्मेलन की मेजबानी की है। इसके बाद अगला आपका क्वेश्चन है, हाल ही में सुशासन नियमन को मंजूरी देने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? तो सुशासन नियमन को मंजूरी देने वाला देश का पहला जो राज्य है ये आपका महाराष्ट्र है। इसके तहत क्या होगा कि राज्य प्रशासन को अधिक जवाबदेह लोगों के लिए सुलभ, सक्रिय, पारदर्शी बनाया जाएगा। और 19 मई 2023 को मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे, जो कि महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे हैं, उन्होंने इस नियम को मंजूरी दी है। इसके बाद अगला आपका क्वेश्चन है कि हाल ही में भारत के सबसे लंबे 570 मीटर का स्काई वॉक पुल कहाँ पे स्थापित किया गया है? तो भारत के सबसे लंबे 570 मीटर स्काई वॉक का वॉक पुल का जो स्थापित किया गया है ये तमिलनाडु में स्थापित किया गया है। तो आज के भी वीडियो में हमने कुछ CURRENT AFFAIRS डिस्कस करे हैं। I hope कि आपको वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया है बने रहिए चैनल के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।